नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा दस गणित का आठवां अध्याय शुरू करने जा रहे हैं, जो कि है त्रिकोणमिति का परिचय। बच्चों, सबसे पहले देखिए, त्रिकोणमिति यह हमेशा ही एक समकोण त्रिभुज पर लगाई जाएगी, यानी कि एक ऐसा त्रिभुज जिसमें कोई एक कोण 90 डिग्री का होगा। तो बच्चों, आइए हम शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमारे पास एक समकोण त्रिभुज है जिसमें कोण पी क्यू आर, जिसमें कि कोण क्यू है 90 डिग्री का। जैसा कि आप समकोण में जानते हैं, ये होता है इसका बेस यानी कि आधार, इसे हम लिखते हैं कैपिटल बी। इसी प्रकार से यह होता है इसका लंब यानी कि परपेंडिकुलर, इसीलिए इसे लिखते हैं पी। और यह होता है समकोण के बिल्कुल सामने वाली जो तिरछी रेखा है, इसे कहा जाता है कर्ण। कर्ण इंग्लिश में हाइपोटेन्यूज, इसीलिए इसे लिखा जाता है कैपिटल एच से। तो बच्चों, सबसे पहले हम देखते हैं त्रिकोणमितीय अनुपात। त्रिकोणमितीय अनुपात हमेशा ही एक न्यून कोण के साथ बनते हैं। जैसे कि देखिए, ये समकोण है, समकोण के साथ आधार के साथ यह एक न्यू, न्यून कोण है। इस न्यून कोण को हम कुछ भी कह सकते हैं, जैसे मान लीजिए साइन थीटा। थीटा मतलब क्या है बेटा? जैसे इंग्लिश में एबीसी होती है, वैसे ग्रीक भाषा का एक लेटर है थीटा। ये कुछ भी हो सकता है। इसको आप कोण, क्योंकि ये आर पर बना है इसलिए इसे कोण आर भी कहा जा सकता है। ठीक है, तो अब हम देखेंगे त्रिकोणमितीय अनुपात। आप इसको ध्यान से समझना, मैं बहुत कोशिश करूंगा बहुत आराम से और अच्छे से आपको समझाने का। त्रिकोणमितीय अनुपात, सबसे पहले जो त्रिकोणमितीय अनुपात है वो है साइन ए। इसको यदि पूरा लिखा जाए तो यह होता है साइन ऑफ ए। ठीक है बच्चों, साइन ए। दूसरा त्रिकोणमितीय अनुपात है कोसाइन ए, इसे शॉर्ट में लिखा जाता है कॉस ए। तीसरा त्रिकोणमितीय अनुपात है टेन ए। ये मैं आपको एक बार बता रहा हूं, फिर हम इसको पढ़ेंगे भी। आप ये मत सोचना कि ये पता नहीं क्या क्या नया आ गया, हम इसे बड़े आराम से धीरे धीरे करेंगे। टेन ए यानी मैं इनकी शॉर्ट पूरी फॉर्म्स भी लिख देता हूं। ये है cosine of A. Tan A का मतलब होता है टेंजेंट ऑफ ए।
सॉरी, हमने ए नहीं लेना या थीटा लेना है क्योंकि कोण का नाम हमने थीटा लिखा है। तो sine of theta, cos of theta, tan of theta, ठीक है, इस थीटा की बात हो रही है, इस एंगल की बात हो रही है। अब सबसे पहले हम ये तीन अनुपात देखते हैं, कुल छह अनुपात हैं, अभी हम सिर्फ तीन की बात करेंगे, ठीक है। मैं आपको फिर बाकी तीन भी समझाता हूं। देखो बच्चों, इनके फॉर्मूले क्या होंगे, ध्यान से आप देखिएगा। एक छोटा सा आप लाइंस याद रखिएगा, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। क्या है बच्चों? पंडित बद्री प्रसाद, नीचे हर हर बोले। इससे आपको ये थोड़ा सा पहली बार है इसलिए याद करना इजी रहेगा। अब इसका मतलब भी हमने समझना है, सिर्फ ये नहीं कि पंडित बद्री प्रसाद हो गया और हो गया, हमें इसका मतलब समझना है अच्छे से। देखिए साइन थीटा किसके बराबर होगा? P upon H. P क्या है? परपेंडिकुलर यानी लंब, बटा एच क्या है? हाइपोटेन्यूज यानी कर्ण। तो इस त्रिभुज पी क्यू आर की बात करें तो साइन थीटा, यदि यह थीटा यहां बेस के साथ है तो साइन थीटा किसके बराबर होगा? परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज। देखिए परपेंडिकुलर है पी क्यू बटा हाइपोटेन्यूज है ये वाली लाइन, इसका नाम है पी आर। इसी प्रकार से कॉस थीटा हमें हमारे पास आया है बी बटा एच यानी बेस बटा हाइपोटेन्यूज। देखिए बेस कितना है क्यू आर बटा हाइपोटेन्यूज कितना है पी आर। इसी प्रकार से tan theta ये है पी बटा बी यानी कि परपेंडिकुलर बटा बेस। परपेंडिकुलर का नाम है पी क्यू बटा बेस का नाम है क्यू आर। तो बच्चों अभी हमने सिर्फ तीन त्रिकोणमितीय अनुपात किए, साइन थीटा, कॉस थीटा और tan theta. Sine theta का फार्मूला है P upon H, cos theta का फार्मूला है B upon H, tan theta का फार्मूला है P upon B। बच्चों ये आपने एक बार तो आपको याद करने हैं और समझ के याद करने हैं। मैं आपको साथ ही साथ ही बता दूं कि tan theta का एक फार्मूला और भी होता है, वह होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा, यानी साइन थीटा बटा कॉस थीटा। देखो साइन थीटा था P upon H, cos theta था बी अपॉन एच, तो P upon H बटा B upon H, H से एच कट जाएगा, P upon B, वही हमने यहां लिखा है। <clears throat> ठीक है बच्चों, तो याद रहेंगे। एक बार पुनः हम आप मेरे साथ बोल सकते हैं, साइन थीटा बराबर होता है P upon H, cos theta बराबर होता है B upon H, tan theta बराबर होता है P upon B। मान लीजिए कि यह हमारे पास एक त्रिभुज होता जिसकी जो भुजाएँ हैं वह होती 6 सेंटीमीटर, बेस होता 8 सेंटीमीटर और पाइथागोरस प्रमेय से यह आ जाता 10 सेंटीमीटर। तो देखो साइन थीटा किसके बराबर आता, P upon H। P कितना है 6 सेंटीमीटर बटा एच कितना है 10 सेंटीमीटर, तो 6 बटा 10 आ जाता हमारे पास साइन थीटा। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार कॉस थीटा होता है बी अपॉन एच, बी कितना है, बेस कितना आया है 8 बटा एच कितना आया है 10, तो कॉस थीटा किसके बराबर होता है 8 बटा 10 के बराबर। अभी मैं लिख नहीं रहा हूं क्योंकि यह सिर्फ फार्मूले वाली एक शीट रख रहे हैं। टेन थीटा किसके बराबर होता है पी बटा बी, तो हम देखते हैं पी कितना है, पी यानी ये पी नहीं परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर <coughs> कितना है देखिए 6 सेंटीमीटर बटा बेस, बेस कितना है 8 सेंटीमीटर, तो टेन थीटा किसके बराबर आता है 6 सेंटीमीटर बटा 8 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट जाता तो हमारे पास बच्चा 6 बटा 8। इस प्रकार से हम त्रिकोणमितीय अनुपात प्राप्त करते हैं। आइए अब मैं आपको समझाता हूं बाकी के बचे तीन और त्रिकोणमितीय अनुपात। मैंने आपसे कहा था त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं 6, अब भी हमने किया तीन, कौन कौन से, sine theta, cos theta, tan theta. आइए अब हम बाकी के तीन अनुपात देखते हैं। बच्चों चौथा अनुपात हम पढ़ेंगे कोसीकेंट थीटा। कोसेक का मतलब होता है कोसीकेंट ऑफ थीटा, और ये किसके बराबर होता है, ये होता है वन अपॉन साइन थीटा के बराबर, जो सबसे पहला था साइन थीटा। चौथा जो है पहले का उल्टा है, कोसीकेंट थीटा कितना होगा एक बटा साइन थीटा। तो देखो साइन थीटा है पी अपॉन एच, कोसीकेंट है साइन का उल्टा, तो पी अपॉन एच का उल्टा हो जाएगा एच बटा पी। ये बहुत आसान है। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार से हम हम करेंगे पांचवा। अब देखो एच कितना है, एच है यानी हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज है इस त्रिभुज में पी आर, जो भी पी आर की लंबाई होगी बटा पी। पी कितना है देखिए, पी यानी परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर है पी क्यू।
ठीक है बच्चों, इसके बाद हम करते हैं पांचवां त्रिकोणमितीय अनुपात। पांचवा है सी सेक थीटा, यानी कि सीकेंट थीटा इसको बोलना है। सीकेंट थीटा यानी सीकेंट ऑफ़ थीटा। ठीक है बच्चों, जैसे कोसीकेंट था साइन का उल्टा, वैसे ही सीकेंट होता है कॉस का उल्टा। ठीक है बच्चों, सीकेंट होता है कॉस का उल्टा, वन अपॉन कॉस थीटा। तो देखो कॉस थीटा था बी अपॉन एच, तो सीकेंट किसके बराबर होगा? बी अपॉन एच का उल्टा, यानी कि एच बटा बी। और देखिए बी अपॉन एच था Q R upon P R, तो ये इसका उल्टा हो जाएगा पी आर बटा क्यू आर। ठीक है बच्चों, इसके बाद अब हमारे पास है आखिरी त्रिकोणमितीय अनुपात, और वो है कॉट थीटा। कॉट थीटा यानी कि कोटेंजेंट ऑफ़ थीटा। तो देखो बच्चों, कोसीकेंट था साइन का उल्टा, सीकेंट होता है कॉस का उल्टा, इसी प्रकार से कॉट थीटा होगा टेन का उल्टा, यानी कि वन अपॉन, इसके कई फार्मूले बन जाएँगे। देखिए वन अपॉन टेन थीटा। अच्छा देखो टेन थीटा किसके बराबर है? पी अपॉन बी। ये देखिए साइन थीटा बटा कॉस थीटा, टेन थीटा किसके बराबर था? साइन थीटा बटा कॉस थीटा के। इसका भी उल्टा हो जाएगा ना यहाँ पर, तो ये हो जाएगा कॉस थीटा बटा साइन थीटा, और हमें पता है टेन थीटा था पी अपॉन बी, तो ये इसका उल्टा हो जाएगा बी अपॉन पी, और बेस यानी क्यू आर बटा परपेंडिकुलर यानी पी क्यू। तो बच्चों आप ध्यान से देखिए, ये हमारे पास आज त्रिकोणमितीय अनुपात आए हैं। हमने आज सबसे पहले इस वीडियो में त्रिकोणमितीय, यह अध्याय शुरू करने से पहले आपको यह वीडियो बहुत अच्छे से समझना है। अगर आपको कहीं से ना समझ आए, इस वीडियो को पीछे ले जाकर फिर दोबारा समझिए, लेकिन जब तक आपको यह वीडियो नहीं समझ आएगा, ये छह अनुपात समझ नहीं आएँगे, तब तक आपको यह चैप्टर समझ नहीं आएगा। तो ये चैप्टर बहुत आसान है, बस आपको थोड़ा सा इसको ध्यान से समझने की जरूरत है। हमने कोशिश की है, एक लंबा सा वीडियो बनाया है, धीरे धीरे सब कुछ समझाया है ताकि आप सबको अच्छे से समझ आए।
तो आइए एक बार फिर से इसको समझने का प्रयास करें। त्रिकोणमिति का परिचय इसमें सबसे पहले हमने पढ़ने हैं त्रिकोणमितीय अनुपात। अनुपात मतलब ये ये अनुपात, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहले छह अनुपात है, त्रिकोणमितीय अनुपात है, sine theta, cos theta, tan theta, cosecant theta, secant theta और कॉट थीटा। ये नई टर्म्स हैं आपके लिए, पहली बार पढ़िए, इसीलिए हम इसको धीरे धीरे समझाने का प्रयास करें। ये आपको याद नहीं करना, वैसे ही याद रखिए। शुरू में तीन लेने आपने, साइन, कॉस, टेन। फॉर्मूला क्या बनाया था, कैसे बनाया था? Pandit Badri Prasad, P B P, हर हर बोले, एच एच बी। इससे हमारे पास पहले तीन त्रिकोणमितीय अनुपात हमें उनका फॉर्मूला मिल जाता है, P upon H, B upon H और टेन थीटा होता है पी अपॉन बी। जो भी त्रिभुज हमें दिया होगा उसके हिसाब से हमने देखा परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज, इसमें था पी क्यू बटा पी आर, कॉस थीटा था B upon H, base upon hypotenuse, tan theta था पी अपॉन बी, परपेंडिकुलर बटा बेस। तो उसके हिसाब से हमने बनाए। उसके बाद अगले छह तीन अनुपात हैं, कोसीकेंट, सीकेंट, कॉट। कोसीकेंट होता है साइन का उल्टा, यदि साइन है पी अपॉन एच तो कोसीकेंट होगा एच अपॉन पी। सीकेंट होता है कॉस का उल्टा, कॉस थीटा है बी अपॉन एच तो सीकेंट थीटा होगा वन बटा कॉस यानी एच बटा बी। टेन थीटा होगा पी अपॉन बी तो कोट थीटा यानी कोटेंजेंट थीटा इसका उल्टा होता है, वो होगा बी अपॉन पी। ठीक है बच्चों। और टेन थीटा का एक और फार्मूला भी है, साइन थीटा बटा कॉस थीटा, तो कॉट थीटा उसका उल्टा हो जाएगा कॉस थीटा बटा साइन थीटा। बच्चों चाहे हिंदी मीडियम है चाहे इंग्लिश मीडियम है, दोनों मीडियम्स के बच्चे इस वीडियो को ध्यान से देखिए, समझिए और त्रिकोणमितीय अनुपात अच्छे से समझिए। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से, देखिए बहुत लंबा वीडियो हमने बनाया है जानबूझकर ताकि आपको आसानी से समझ आए सब कुछ। इस वीडियो के माध्यम से आपको त्रिकोणमितीय अनुपातों का सबसे पहला टॉपिक बहुत अच्छे से समझ आया होगा। यदि आप इसी प्रकार से इस प्रश्नावली के, इस अध्याय के बाकी वीडियोस को समझना चाहते हैं, बाकी प्रश्नों को समझना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाकी वीडियोस को देखकर उन्हें अच्छे से समझिए। धन्यवाद बच्चों।